नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल यानी कि Nandini and Aastha के चैनल में। तो होली की ही तैयारियों में जुटी हूँ। मैंने आपको पहले ब्लॉग में बताया हुआ था कि मैं आंगन की लिपाई जब भी करूँगी जब होली का एक दो दिन बचा होगा तो। तो यहाँ पे एक दो दिन अब होली का बचा है, लेकिन मुझे लगता है ना यहाँ पे हमारे यहाँ हमेशा एक दिन पीछे लेट मनाई जाती है होली। और शहरों में आठ तारीख को होली है, लेकिन इधर शायद नौ तारीख को होली है। शायद अभी मुझे इतना पता नहीं है, लेकिन शायद नौ तारीख को होली होगी इधर। तो ये देखिए, मैंने अपने पूरे घर में ऐसे किनारे किनारे ढिक लगा दी है, जो मैंने ढिक पहले लगाई थी, बहुत दिनों पहले लगाई थी, तो वो एकदम ख़राब हो गया था। और मैंने नए सिरे से फिर से बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा ढिक लगा दिया है चारों तरफ। जहाँ जो मेरा आंगन है वो कच्चा है, वहाँ पे मैंने ऐसे ढिक लगा दी। और जहाँ पे नहीं लगाया दोस्तों ढिक, तो आप समझ जाइए कि वहाँ पे आ, मतलब पक्का है, मिट्टी नहीं है वहाँ पे, लिपाई करने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे, तो इसलिए मैंने वहाँ छोड़ दिया। और अब इस ढिक के अंदर ही मैं गोबर से लिपाई कर दूँगी। डिज़ाइन देखिए, इतना ज़्यादा मैं डिज़ाइन इस बार नहीं बनाई हूँ। और बीच बीच में जैसे मैं बॉक्सेस वगैरह बना देती थी, वो भी सब मैंने नहीं किया है। सिंपल सा चारों तरफ से मैंने बस ढिक लगाया और अंदर की तरफ में गेरू से लीप दिया है। गेरू और गोबर ले लिया था, गोबर अम्मा ही ले आई थी, उन्हीं से कह दिया था। मैं खुद भी ले आती वैसे तो, लेकिन अम्मा बोली कि मैं जा रही हूँ, मैं ही ले आऊँगी। और आस्था अभी स्कूल के लिए रेडी हो रही है, चुटिया वगैरह तो सब हो गया है उसका, लेकिन थोड़ा बहुत उसका कॉपी किताब जो इधर उधर रहता है वो ढूंढ के अपना और स्कूल जाने के लिए तैयार हो रही थी वो। आस्था के पापा आप सभी को ब्लॉग में अब नहीं दिखते हैं, क्योंकि वो इन दिनों खेत का काम आ गया है, तो खेत के काम में लगे रहते हैं। सुबह से ही चले गए थे खेत पे, तो मैंने उन्हें नाश्ता वगैरह बना के दे दिया था, तो वो खेत में ही है। अब आएंगे वो एक दो बजे तक, तो उनके लिए खाना बना के मुझे रखना होगा। लेकिन आज सुबह मैं सबसे पहले देखिए, सबसे पहले मैं पहले तो मैंने पूरे घर की सफाई कर दी थी, उसके बाद आस्था को तैयार किया है और उसके बाद मैं लग गई हूँ सीधे गोबर की लिपाई में, क्योंकि मुझे इसके बाद नहाना भी था और नहा के खाना पीना बनाना था। तो लेकिन आज की डेट में बहुत काम था। एक तो दुकान में, में भी होली का दिन है, होली का त्यौहार चल रहा है, तो इसलिए बच्चे भी बहुत ज़्यादा आ रहे थे दुकान में, रंग गुलाल खरीद रहे थे सुबह सुबह। रंग गुलाल लेके बच्चे स्कूल गए हैं, यानी कि आज के दिन वो होली मना के आएंगे। तो मेरे से उन्होंने दुकान में ख़रीद लिया है बच्चों ने, आस्था भी रंग ले गई है। तो आज का सुबह से रूटीन यही हो रहा था, मैं बार बार दुकान में भाग रही थी और बार बार मुझे घर का, और आप पीछे देख सकते हैं इतने सारे बर्तन रखे हुए हैं मेरे धोने के लिए। तो आस्था बस स्कूल के लिए चली गई और अब मैं बिल्कुल फ्री हूँ, लेकिन अब वो स्कूल के बच्चे भी जो है ना वो भी स्कूल चले गए हैं, तो दुकान में भी अब कोई ज़्यादा इतना नहीं आएगा। और बर्तन बासन मेरे रखे हैं, तो लिपाई के बाद मैं सीधे बर्तन ही सारे धोऊंगी। बीच में अम्मा भी आ गई थी, कह रही थी कि बगिया चलो और भैया आज नहीं है, यानी कि आस्था के पापा वैसे तो उनकी हरियाई की कटिया करवा के आते थे, लेकिन आज वो नहीं है तो मुझे ही जाना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, आज का लिपाई मुझे बहुत प्यारा लग रहा था। ये देखिए, बिल्कुल सिंपल सा नीट एंड क्लीन लिपाई मैंने कर दिया है, सामान किनारे किनारे लगा दिए हैं। बिल्कुल साफ़ हो गया है, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं है मेरे लिपाई करने का, क्योंकि सिर्फ़ दो ही या तीन घंटे में पूरी नीम की पत्तियाँ गिर जाएँगी यहाँ पे और पूरा ही गंदा सा दिखने लगेगा। तो अब देखिए बहुत सारे आज बर्तन हो गए थे तो वो सब धोने में बैठ गई हूँ और तसला वगैरह मैं साफ़ कर दे रही हूँ और कुछ ज़्यादा ही बर्तन आज हो गए हैं। तो यहाँ पे मैं और अम्मा जान लगे हैं कटिया करवाने के लिए, क्योंकि आज कोई भी नहीं था बगिया में अम्मा के साथ कटिया करवाने के लिए। और कटिया करवाने के लिए दो लोग लगते हैं। ये जो आप मशीन देख रहे हैं ना, उसी मशीन में ये सारा हरियाई का जो भी चारा है, इन्हें कतरना है। तो दो लोग लगते हैं, एक लोग हरियाई को मतलब चारे को उसमें अंदर लगाने के लिए, दूसरा आदमी। तो ये देखिए हमने इतना सारा चारा जो है काट लिया है हम दोनों ने मिलकर। तो काटने का वीडियो मैं नहीं बना पाई क्योंकि हम दोनों ही बिज़ी थे, अम्मा और मैं। तो यहाँ पे मैंने इनका सारा ही सकेलवा दिया था, थोड़ा सा ये बचा है तो वो भी अम्मा ने सारा चारा जो नीचे गिर गया था वो भी उठा के रख दिया है। और अब हम दोनों आ गए हैं घर की तरफ़। तो मैंने अब खाना पीना बनाना स्टार्ट कर दिया है क्योंकि अब आस्था के पापा का आने का भी टाइम हो गया है। सुबह सात बजे के गए हुए हैं, खेतों में काम कर रहे हैं। तो अब मैं खाना बना रही हूँ और खाने में बना रही हूँ रोटी और आलू की सब्ज़ी। सिंपल सा खाना बना रही हूँ और सुबह पराठे मैंने पैक कर दिए थे उन्हें पराठे और चटनी और वो क्या कहते हैं अचार। तो यहाँ पे रोटी बनाने से पहले सबसे पहले मैं अच्छी तरीके से चूल्हे को जला लूँगी ताकि बार बार बुझे ना और दिक्कत ना हो, क्योंकि रोटी बनाते समय चूल्हा ना बार बार बुझ जाता है। क्योंकि हम ना रोटी जो सेकते हैं वो चूल्हे के अंदर ही सेकते हैं, इस कारण से और रोटी की भाप से चूल्हा बुझ जाता है। यहाँ पे मैंने रोटियाँ सेकनी स्टार्ट कर दी है, पहली रोटी बेल दी है और चूल्हा अभी थोड़ा धीरे ही जल रहा है, लेकिन धीरे धीरे देखिएगा कितना तेज़ जलने लगेगा चूल्हा। और चूल्हा जब अच्छे से तेज़ जलता है ना तभी रोटी जल्दी जल्दी सेकने का मज़ा है, वरना ऐसे तो रोटी सिक नहीं पाती है ढंग से, तो अच्छा भी नहीं लगता और सेकने का मन भी नहीं करता है रोटियाँ इसमें। और आप सभी में से किन किन लोगों को चूल्हे की रोटी खाना पसंद है और चूल्हे में ऐसे रोटियाँ बनाना पसंद है तो कमेंट करके बताइएगा। मुझे तो बहुत पसंद है चूल्हे में इस तरीके से रोटियाँ बनाना, लेकिन जब चूल्हा अच्छे से जल रहा हो तभी। बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर हैं जो कि बहुत अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, अच्छा लगता है, बहुत प्यार और सपोर्ट आप सभी मेरे साथ दे रहे हैं, बना रहे हैं, तो अच्छा लगता है आप सभी का ढेर। तो दोस्तों अगर हम पूरे दिन का रूटीन दिखाएँ ना तो बहुत सारे ऐसे ऐसे काम होते हैं, जैसे कि दो या तीन बार तो मैं बर्तन ही मांज चुकी हूँ सुबह से अभी तक, ठीक है। और झाड़ू लगाना, पूरे घर की सफाई मैंने आपको नहीं दिखाया।
तो दोस्तों मैंने सारा खाना जो है ना बना के रख दिया, लेकिन अभी आस्था के पापा नहीं आए हैं तो मैं अभी रेस्ट कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों आस्था के पापा ले आए थे चना आहर से, खेत से, तो मैं वही चने छील रही हूँ और रात में इसी की सब्ज़ी बनाऊँगी मैं, क्योंकि इन्हीं दिनों दस पंद्रह दिन ही ये चीज़ मिलेगी, उसके बाद नहीं मिलेंगी ये सब चीज़ें, तो खाने को भी नहीं मिलेगा। और यहाँ पे आस्था स्कूल से आ गई है। देखो सभी तो।
आंटी आंटी गुलाल दे दो। आंटी गुलाल दे दो। तो नहीं बनी आए।
तो दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट बात आपको बताना चाहूँगी कि होली का त्यौहार आ गया है। सभी लोग, सभी औरतें अपने अपने मायके चली गई हैं। हमारे गांव में भी बहुत सी औरतें मायके चली गई हैं, लेकिन मैं अभी तक मायके नहीं गई हूँ और या फिर मेरे घर से फ़ोन आया है या नहीं तो वो मैं आपको बताती हूँ। तो फ़ोन तो देखिए नहीं आया है, ठीक है, लेकिन मैं कल खुद कॉल करूँगी और आपके सामने मतलब कल कॉल करूँगी मैं और आप भी उन सभी बातों को सुनिएगा, ठीक है। और मुझे मायके नहीं बुलाते हैं, इसका रीज़न भी आप सभी को शायद पता लग जाए शायद। तो यहाँ पे अब शाम का समय हो गया था, कल जो मैंने कपड़े धोए थे वो अब सूख चुके हैं, तो मैं उन्हें उठा लूँगी, ठीक है। तो कल का डे बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो इन सभी कपड़ों को अब ले जाके सजा दूंगी। और आस्था के ही ज़्यादा कपड़े तो आस्था के ही हैं इनमें से। तो ये जो डलैया है ये आस्था की ही है, इसमें सिर्फ मैं आस्था के ही कपड़े रखती हूँ ताकि वो जब अपने कपड़े ढूंढे तो उसे बिल्कुल भी दिक्कत ना हो और ईज़िली उसको उसके कपड़े मिल जाएं। वरना बच्चे ऐसा करते हैं कि सारे कपड़ों में सारे जो भी कपड़े यहाँ वहाँ रखे हैं सभी में ढूंढ लेंगे और उसके बाद भी उन्हें अपना कपड़ा नहीं मिलता है। तो दोस्तों कैसा लगा है आप सभी को आज का ब्लॉग? आशा करती हूँ कि आज का ब्लॉग आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।